कोविड 19 महामारी के कारण लॉकडाउन के प्रभाव को खत्म करने के लिए समाज के कमजोर वर्गों को सक्षम करने के उद्देश्य से केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने 26 मार्च को राहत उपायों की घोषणा की। हेलो एंड welcome, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel legal help in Hindi में। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन और राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर द्वारा दी गई संयुक्त प्रेस ब्रीफिंग की मुख्य बातें कुछ इस तरह से हैं। सभी फ्रंटलाइन चिकित्सा कर्मी, जिसमें कि डॉक्टर, नर्स, स्वच्छता कार्यकर्ता, आशा कार्यकर्ता आदि आते हैं, जो कोविड 19 ट्रांसमिशन से लड़ रहे हैं, उन्हें प्रति व्यक्ति 50 लाख रुपए का चिकित्सा बीमा दिया जाएगा। दूसरी बात यह कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना में प्रत्येक को अगले तीन महीने के लिए पाँच किलो गेहूं और चावल देने की योजना भी की गई है। इसके अलावा हर घर के लिए एक किलो पसंदीदा दाल होगी। इस योजना के तहत लगभग 80 करोड़ गरीब व्यक्ति शामिल हैं। अप्रैल के पहले सप्ताह में पीएम किसान योजना के तहत 8.69 करोड़ किसानों को 2000 रुपये का भुगतान किया जाएगा। मनरेगा में 2000 रुपये प्रति मजदूर मजदूरी वृद्धि की घोषणा की गई है। इससे 5 करोड़ परिवारों को फायदा मिलेगा। की गई है, इससे 5 करोड़ परिवारों को फायदा मिलेगा। गरीब वरिष्ठ नागरिक, गरीब विधवा और विकलांगों में गरीबों को अगले तीन महीने में दो किश्तों में हजार रुपए की अनुग्रह राशि प्रदान की जाएगी। 20 करोड़ महिलाओं के जन धन खाते में अगले तीन महीनों के लिए हर महीने 500 रुपये की राशि दी जाएगी। उज्ज्वला योजना के तहत 8.3 करोड़ बीपीएल परिवारों के लिए अगले तीन महीनों के लिए मुफ्त एलपीजी सिलेंडर दिए जाएंगे। तिरसठ लाख महिला स्व सहायता समूहों को 20 लाख रुपए तक का ऋण दिया जाएगा। इससे लगभग सात करोड़ परिवारों को फायदा होगा। दीनदयाल योजना के तहत 10 लाख रुपए में जमानत मुक्त ऋण की मौजूदा लाभ इस प्रकार दुगना हो जाएगा। संगठित क्षेत्र के लिए भारत सरकार अगले तीन महीनों के लिए नियोक्ता और कर्मचारी के ईपीएफ योगदान का भुगतान करेगी। ये केवल उन प्रतिष्ठानों के लिए होगा जिनके पास 100 कर्मचारी हैं और 90 परसेंट कर्मचारी की प्रति माह सैलरी पंद्रह हजार रुपये कमा रहे हैं। भविष्य निधि योजना विनिमय में व्यक्ति की क्रेडिट राशि या फिर तीन महीने की मजदूरी जो भी कम हो, उसको पिछहत्तर परसेंट की गैर वापसी योग्य अग्रिम की अनुमति दी जाएगी। इससे 4.8 करोड़ श्रमिकों को लाभ मिलेगा। 3.5 करोड़ पंजीकृत श्रमिकों की मदद के लिए भवन और निर्माण कामगार कल्याण कोष में पड़ी इकतीस हजार करोड़ रुपए की राशि का उपयोग करने के लिए राज्य सरकारों को दिशा निर्देश दिए जाएंगे। जिला खनिज श्रमिक निधि के तहत धन का उपयोग करने के लिए राज्य सरकारों को दिशा निर्देश जारी किए जाएंगे।
वित्त मंत्री ने कहा कि सरकार की तत्काल चिंता ये सुनिश्चित करने की है कि इस अवधि के दौरान कोई भी भूखा न रहे और लॉकडाउन के कारण गरीब से गरीब व्यक्ति को परेशानी न हो। मंत्रालय ने मंगलवार को कंपनी अधिनियम के तहत टैक्स फाइलिंग की समय सीमा भी बढ़ा दी थी। तो फ्रेंड्स, ये थी महामारी से जुड़ी केंद्र वित्त मंत्रालय के कुछ राहत भरे उपाय। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में ऑल नोटिफिकेशन बटन को भी ऑन कर दीजिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो आपको उसके नोटिफिकेशन मिलते रहें।